तो आप सभी की परीक्षा के दृष्टिकोण से कला एवं संस्कृति का एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और आज के सेशन में मैं आप सभी को ये टॉपिक पूरा याद करवा दूंगा, रटवा दूंगा, आप सभी के दिमाग में बैठा दूंगा। ये टॉपिक कई बार बहुत सारा उलझन भरा रहता है। ये टॉपिक आपका जुड़ा हुआ है शास्त्रीय नृत्य से, शास्त्रीय नृत्य से या भारतीय नृत्य कला से जुड़ा हुआ ये टॉपिक आपका, ठीक है। तो एक तो बच्चों को सबसे ज्यादा कंफ्यूजन क्या होता है कि भारत में कितने शास्त्रीय नृत्य हैं, कौन सा शास्त्रीय नृत्य किस राज्य से जुड़ा हुआ है और हर एक शास्त्रीय नृत्य की अपनी कुछ विशेषताएं हैं, इनके बारे में भी आपको जानना चाहिए। देखिए एक चीज ध्यान रखिए, भारतीय नृत्य कला को दो भागों में बांटा गया है। एक है आपका शास्त्रीय नृत्य, दूसरा है आपका लोक नृत्य। लोक नृत्य या जनजातीय नृत्य, दोनों ये अलग अलग प्रकार से हैं। लोक नृत्य अलग है, जनजातीय नृत्य अलग है। अब जो आपका जो शास्त्रीय नृत्य है जिसके बारे में मैं आपको चर्चा करने जा रहा हूं, पहली बात तो ये शास्त्रीय नृत्य जो हैं ये आपके शास्त्र सम्मत होते हैं, शास्त्र द्वारा अनुशासित होते हैं। इनका एक ही प्रकार का ग्रामर होता है जो हर जगह अप्लाई होता है, मतलब इनमें एक ही प्रकार की एक पद्धति है, वो पद्धति हर जगह के लिए एक जैसी ही होगी, ठीक है। जो लोक नृत्य या जनजातीय नृत्य होते हैं ये हर राज्य में, हर संस्कृति में, हर कल्चर में जो वहां का स्थानीयता होती है, स्थानीयता होती है या जनजातीय समूहों द्वारा, तो ये समय हर जगह पे बदलते रहते हैं। लोक नृत्य वहां के लोकल कल्चर को जोड़ करके रखते हैं। इनका कोई निर्धारित नियम नहीं होता, कोई व्याकरण नहीं होता, कोई अनुशासन नहीं होता। तो लोक नृत्य अलग चीज है, वो लोक जो आपका एक तरीके से कह सकते हैं स्थानीयता है उसको दर्शाते हैं। शास्त्रीय नृत्य के नियम है, उसी नियम से शास्त्रीय नृत्य किया जाएगा, उसी नियम से आपका एक वही व्याकरण है, उसी व्याकरण के अनुसार उसको किया जाएगा, वही एक उसका एक डिसिप्लिन है, एक अनुशासन है जिसके आधार पर उसको किया जाएगा। अब यहां पे सिंपल सी बात है, देखो नृत्य का मतलब क्या है। नृत्य में दो चीजें होती हैं, एक तो गति होती है, शरीर गति में रहता है, और दूसरा गति के साथ साथ मनोभाव होते हैं। तो जो अंग प्रत्यंग के मनोभाव हैं और उन मनोभावों को जब गति के साथ हम क्या करते हैं, साथ में जोड़ देते हैं, दोनों का समुच्चय कर देते हैं, दोनों को एक साथ जोड़ देते हैं, यही नृत्य बन जाता है। तो नृत्य क्या है आपका? नृत्य अंग प्रत्यंगों एवं मनोभावों के साथ की गई नियंत्रित गति ही नृत्य है। आपके मनोभाव जब गति नियंत्रित, एक नियंत्रित गति के साथ जुड़ जाती है, एक ग्रामर के साथ जुड़ जाती है, एक नियम के साथ जुड़ जाती है, एक अनुशासन के साथ जुड़ जाती है, यह आपका शास्त्रीय नृत्य हो जाता है। तो देखिए समय के साथ साथ प्राचीन काल से लेके अब तक बहुत सारी मनुष्य के द्वारा गति और भावनाओं के प्रदर्शन को, देखो ये क्या है आपकी परफॉर्मिंग आर्ट है, आपकी परफॉर्म कर सकते हैं। और जो आपका डांस है इसमें गति और भावनाओं का प्रदर्शन से आप अपनी कलाओं को बांध सकते हैं, अपनी कला को दिखा सकते हैं, प्रदर्शित कर सकते हैं। तो एक पर्सन थे भरत मुनि, आप सभी जानते हैं। भरत मुनि की एक पुस्तक है नाट्य शास्त्र, आप ये भी सब जानते हैं। तो नाट्य शास्त्र जो है नृत्य पर सबसे प्राचीन ग्रंथ है। कहां पे जानकारी मिलती है नृत्य के बारे में? नाट्य शास्त्र में। ये आप लोगों को सभी को ध्यान में रखना है। हमें जानकारी मिलती है नाट्य शास्त्र में, ठीक है, नाट्य शास्त्र, हाँ नाट्य शास्त्र ये ग्रंथ आपका भरत मुनि के द्वारा लिखा गया है। तो चलो एक बार थोड़ा सा हम लोग गति से देख लें कि कौन कौन से शास्त्रीय नृत्य हैं। देखो शास्त्रीय नृत्य की संख्या टोटल आठ है। कितनी है आपकी? आठ। आठ है, आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। अब आठ शास्त्रीय नृत्य कौन कौन से हैं, एक बार सभी शास्त्रीय नृत्यों के बारे में हम लोग ध्यान से समझेंगे। ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे नृत्य आप देख पा रहे होंगे, आपके सामने पूरा ग्राफ है, है ना। तो यहाँ पे अलग-अलग भाव भंगिमाएं देख पा रहे होंगे, अलग-अलग प्रदर्शन देख पा रहे होंगे। ये देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये आपका भरतनाट्यम है। कौन सा है? भरतनाट्यम। अभी सबकी विशेषताओं के बारे में बताऊंगा। तो एक आपका है भरतनाट्यम, ठीक है। और भरतनाट्यम आपका कहां से जुड़ा हुआ है? तमिलनाडु से। कहां से जुड़ा हुआ है? तमिलनाडु से, माफ करिएगा, तमिलनाडु से। हर राज्य में अलग-अलग है और इससे क्वेश्चन पूछता है मैच द फॉलोइंग. तो ये आपका तमिलनाडु से जुड़ा है, भारत का सबसे दक्षिणी राज्य है आपका तमिलनाडु, ठीक है। दूसरा है आपका, ये आप देख पा रहे हैं, ये है कथक। कथक हमारा जो है उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है। कहां से जुड़ा हुआ है? हमारे उत्तर प्रदेश से। कथक आपका उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। यूपी वाले ध्यान रखें, इसको रट जाना है, अभी इसकी विशेषताएं बताऊंगा आपको, ठीक है। ये कथकली, आप यहां पे एक विशेष भाव भंगिमा देख पा रहे होंगे। कथकली आपका केरल से जुड़ा हुआ है। कहां से जुड़ा हुआ है? केरल से। ये तो एक रट लेना है, इससे क्वेश्चन पूछता है आपका, ठीक है। ये आप देख रहे हैं, ये है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश से जुड़ा हुआ है, आंध्र प्रदेश। कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश से जुड़ा हुआ है, ठीक है। इसके बाद आगे चलते हैं, ये है आपका मणिपुरी। तो मणिपुरी जो है इसका नाम से ही आपको पता है कि मणिपुर से जुड़ा होगा ये मणिपुरी, ये मणिपुर से जुड़ा हुआ है। ये आप देख रहे हैं मोहिनी अट्टम, तो मोहिनी अट्टम भी आपका केरल से जुड़ा हुआ। केरल से दो हैं, मोहिनी अट्टम और कथकली। ये दो दिमाग में बैठा के रखना, दो केरल से है, मोहिनी अट्टम और कथकली, ठीक है। ये आप देख रहे हैं ओडिसी, तो ओडिसी से भी हमें पता है कि ओडिसी ओडिशा से जुड़ा होगा, ओडिशा से जुड़ा होगा। और ये है आपका सात्रीय, सात्रीय आपका असम से जुड़ा हुआ है। तो पहले ये लिस्ट बना लो आप, ठीक है, ये लिस्ट बना लो कि भरतनाट्यम तमिलनाडु से है, कथक उत्तर प्रदेश से है, कथकली केरल से है, कुचिपुड़ी आपका, ठीक है, कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश से है, मणिपुरी आपका मणिपुर से है, मोहिनीअट्टम आपका केरल से है, ओडिसी आपका उड़ीसा से है, सात्री आपका जो है असम से है। अब यहां पे एक जो सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है, मैं आपको एक बार थोड़ा सा बता देता हूं। देखो कथकली तो क्लियर है, कैसे केरल है आपका, कैसे केरल, कैसे कथकली। ये जो मोहिनीअट्टम और भरतनाट्यम में दिक्कत होती है, मोहिनीअट्टम और भरतनाट्यम में दिक्कत होती है, तो आप एक चीज ध्यान रखिएगा, मोहिनी भी आपका केरल से जुड़ा हुआ है, ये एक बार दिमाग में इसको रट लो आप, इसको मोहिनी भी आपका केरल से जुड़ा हुआ है, मोहिनीअट्टम केरल से, भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु से जुड़ा हुआ, भरतनाट्यम आपका तमिलनाडु से जुड़ा हुआ, कहां जुड़ा हुआ है? तमिलनाडु से। ये दो आपको याद करना पड़ेगा, बाकी मुझे जहां तक लगता है संभवतः आपको याद हो जाएंगे। बताओ भाई, क्या आप लोगों को ये आठ के आठ याद हो गए? भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथकली केरल, मणिपुरी मणिपुरी, ओडिसी ओडिशा, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मोहिनीअट्टम केरल, सात्रीय असम और कथक उत्तर प्रदेश। सभी लोग बताइए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये अपने आप में इतना आसान नहीं है, ये हमें एक एक करके समझना है और देखना है, ठीक है। ये मतलब क्वेश्चन पूछता है फिर गड़बड़ हो जाएगा, एक बार बता दें। निक्की सोनी जी कह रहे हैं सर thank you sir, आप जो भी पढ़ाते हैं वो समझ में आ जाता है, चलिए शुक्रिया, धन्यवाद। हाँ, ये क्लासिकल डांस है आपके, शास्त्रीय नृत्य है और टोटल आठ है इनकी संख्या, आठों की लिस्ट मैंने करवाई आपको, ठीक है। तो ये आठ आपके यहाँ पे देखिए यही सेम लिस्ट है, भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथक उत्तर प्रदेश, कथकली केरल, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी मणिपुर, ओडिसी उड़ीसा, सात्रीय असम और मोहिनीअट्टम केरल। ये आपको दिमाग में बैठा के रखना है, ये अभी मैंने आपको लिस्ट करवाई पूरी की पूरी। अब चलिए एक एक करके देख लेते हैं थोड़ा सा, यहां पे देख रहे हैं, एक एक करके थोड़ा सा इनके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। इनसे जुड़े हुए बहुत सारी पर्सनालिटीज हैं, मैं एक तो आप लोगों से ये आग्रह करूंगा कि एक बार आप इनको जरूर देखिएगा। तो देखिए भरतनाट्यम जो नाट्य शास्त्र है आपका, ये आपका इसका विकास केंद्र तमिलनाडु में हुआ है। और तमिलनाडु में पहले क्या था, देवदासी प्रथा थी। देवदासी प्रथा दक्षिण भारत में पहले बहुत बड़े स्तर पे विजयनगर साम्राज्य से ही देवदासी प्रथा चालू हो जाती है।
तो देवदासी प्रथा में क्या होता था कि मंदिरों में जो है, जो आराध्य होते थे, ईश्वर होते थे, उनकी आराधना में नृत्य गान होता था, ठीक है, देवदासियों के द्वारा किया जाता था। जो कम उम्र में ही जो बच्चियाँ अपने आप को आराध्य को समर्पित कर देती थी, ईश्वर को समर्पित कर देती थी, उनके द्वारा एक विशेष प्रकार का जो है डांस किया जाता था, नृत्य किया जाता था। वहीं से जो है आपका भरतनाट्यम का जन्म हुआ है। किसका जन्म हुआ है? भरतनाट्यम का, ठीक है। और इसमें कई सारे बड़े-बड़े नाम हैं, कृष्णा अय्यर है, रुक्मणी देवी अरुंडेल है, इनके द्वारा फिर धीरे-धीरे ये भरतनाट्यम का विकास होना चालू हो गया, ठीक है। तो भरतनाट्यम जो होता है, ये इसका जो संगीत वाद्य होता है उसमें एक गायक होता है, एक बांसुरी वादक होता है, एक मृदंग वादक होता है और एक बीड़ा वादक होता है और एक करताल बजाता है। मतलब एक, एक हर एक उसमें तो देखो एक संगीत जो है उसमें संगीत वाद्य मंडल तो होता ही है जिसमें संगीत बजाने वाला व्यक्ति होता है। तो भरतनाट्यम में जो क्रियाएँ हैं इसमें से त्रिभंग क्रिया भी है आपका, ठीक है, त्रिभंग क्रिया है। एक तो एकल नृत्य, एकल स्त्री नृत्य है आपका ये। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले इस नृत्य विधा की उत्पत्ति कहाँ हुई है? तमिलनाडु में हुई है। तमिलनाडु में जो मंदिर होते थे, मंदिरों में जो है तमिलनाडु के मंदिरों में जो नृतक होते थे या देवदासी जो होती थी उनके द्वारा एकल नृत्य प्रस्तुति जो है की जाती थी। इसको दासी अट्टम भी कहा जाता है। एक दूसरा नाम भी है इसका दासी अट्टम, ध्यान रखना इसको दासी अट्टम भी कहते हैं भरतनाट्यम को, क्योंकि देवदासी प्रथा से जुड़ा हुआ है तो इसको दासी अट्टम के तौर पे भी हम जानते हैं। अब इसकी विशेषताएँ क्या है? पहले तो एकल नृत्य विधा है ये, ठीक है, जिसका प्रदर्शन जो है मुख्यतः स्त्रियाँ करती हैं, स्त्रियों के द्वारा प्रदर्शन किया जाता है। इसमें नृत्य और अभिनय दोनों सम्मिलित है, नृत्य भी होता है और साथ साथ अभिनय भी किया जाता है, दोनों चीजें सम्मिलित है। इसमें शारीरिक भंगी पर, भंगिमा पर विशेष ध्यान दिया जाता है, शारीरिक भंगिमा जो होती है उस पर विशेष ध्यान दिया जाता है। और इसमें जो है आपका त्रिभंग की विशेष महत्व है इसमें, ठीक है, त्रिभंग को देखा जाता है। अब इसके साथ एक नृत्य जुड़ा हुआ है जिसका नाम है अग्नि नृत्य। क्या जुड़ा हुआ है इसमें? अग्नि नृत्य, ठीक है। इसमें क्या है, जो हाथ की उंगलियाँ होती हैं उन उंगलियों से अग्नि की लपटों को दिखाया जाता है, उसके जैसे ही दिखाया जाता है। तीन उंगलियों को जोड़ करके अग्नि का प्रतीक माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर एक बार देख सकते हैं आप लोग, जैसे ये नृत्य देख रहे हैं ना, इस नृत्य में आप देखिएगा, यहाँ पे ये देखिए आप, यहाँ पे ये वाली जो विधा है, यहाँ पे, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये आपका अग्नि के प्रतीक के तौर पे उंगलियों को इसमें दिखाया जाता है, ठीक है। तो अग्नि नृत्य के साथ जुड़ा हुआ है और दो कलाकार इसके बड़े प्रमुख हैं। इन दोनों का नाम एक बार आप इंटरनेट में जरूर सर्च करिएगा, एक बार देखने का प्रयास करिएगा, यामिनी कृष्णमूर्ति और मृणालिनी साराभाई। विक्रम साराभाई की जो है ये वाइफ थी, आप सभी जानते हैं, जो स्पेस रिसर्च से जुड़े हुए थे, इसरो से जुड़े हुए थे। मृणालिनी साराभाई और यामिनी कृष्णमूर्ति, ये दो प्रमुख कलाकार आपके किससे जुड़े हुए हैं? भरतनाट्यम से। तो ये भरतनाट्यम आपका एक जो है हो गया, इसमें ध्यान रखना है। दूसरा चलते हैं, भरतनाट्यम के बाद अगला है आपका, ये दिमाग में देखो एक याद कर लेना, तमिलनाडु से जुड़ा हुआ है, ठीक है, किससे जुड़ा हुआ? तमिलनाडु से। दूसरा आपका ये आ गए हम, ये है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी कहां से जुड़ा हुआ है? ये आंध्र प्रदेश से। कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश से जुड़ा हुआ है। कहां से जुड़ा हुआ है? आंध्र प्रदेश से, ठीक है, आंध्र प्रदेश से कुचिपुड़ी जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब देखिए आंध्र प्रदेश में एक गांव है, कुचिपुड़ी गांव है। कहां पड़ता है ये आपका? कृष्णा जिला है, उसी में कुचिपुड़ी गांव है। वहीं पे जो है ये गांव, ये शैली का जन्म हुए, वहीं से ये शैली, उसी के नाम से ये कुचिपुड़ी हो गया, ठीक है। तो कुचिपुड़ी में पुरुष और महिला दोनों भाग ले सकते हैं, दोनों नृत्य कर सकते हैं और इसमें कृष्ण लीला की प्रस्तुति की जाती है, भगवान कृष्ण से जुड़ा हुआ ये नृत्य, ठीक है। तो कृष्ण लीला की इसमें जो है आपका, तो इसकी विशेषताएं एक बार देख लेते हैं क्या-क्या चीजें हैं कुचिपुड़ी की। तो कुचिपुड़ी जो है आपका, ये आपका कुचिपुड़ी गांव से जाकर के ये जो है आपका जुड़ा हुआ है, आंध्र प्रदेश का एक गांव है ये, कुचेलापुरम से ही कुचिपुड़ी शब्द जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो कुचिपुड़ी कृष्णा जिले से जुड़ा हुआ है। इसमें भागवत पुराण की जो कहानियां हैं उनकी प्रस्तुतियों को मुख्य विषय वस्तु के तौर पे देखा जाता है और नृत्य को जो है, को जो है इसमें भागवत थालू के नाम से भी जाना जाता है। विशेषताएं क्या हैं? एक तो पैरों का संचालन करना, हाथ की मुद्राओं पर विशेष महत्व दिया जाता है, कलाकार अपने पैर के अंगूठे को फर्श पर काल्पनिक आकृति बनाता है और साज सज्जा और वेशभूषा का काफी महत्व दिया जाता है। महिला चरित्र कई आभूषणों को धारण करती है, श्रृंगार रस की प्रधानता होती है। नृत्य के, शास्त्रीय नृत्य के तीन घटक होते हैं, नृत्य, नृत्य और नाट्य, इनको सम्मिलित किया जाता है। और यहां पर जो है एक चीज दिमाग में रखना है कि ये जो है आपका यहां पे प्रसिद्ध कलाकार कौन से हैं? राधा रेड्डी, राजा रेड्डी और इंद्राणी रहमान, ये नाम बड़ा फेमस है, इंद्राणी रहमान, ठीक है। कुचिपुड़ी में एक विशेष नृत्य होता है, मटका नृत्य। कौन सा होता है? मटका नृत्य, जिसमें नृतकी अपने मटके के जल को अपने सर पर रखती है और पीतल की थाली पर एक पैर पे रख करके नृत्य करती है। तो यह भी ध्यान रखना है कि इसी से एक जो नृत्य का एक प्रमुख जो भाग है वो जुड़ा हुआ है मटका नृत्य। तो मटके को अपने सर पर रख करके पीतल की थाली में खड़े होकर के नृत्य करना, ये इसका एक विशेष पक्ष है आपका इस पूरे उसमें, ठीक है। तो एक ये दिमाग में बैठा के रखना है। तो ये आपका दूसरा है कुचिपुड़ी, कहां से जुड़ा हुआ है? आंध्र प्रदेश से, ठीक है। इंद्राणी रहमान एक बड़ा नाम है जो कि इससे जुड़ा हुआ। भावना रेड्डी है, यामुना रेड्डी है, कौशल्या रेड्डी है, राजा रेड्डी है, राधा रेड्डी है और आपकी एक पर्सन इंद्राणी रहमान, ये आपके इससे जुड़े हुए हैं कुछ, ठीक है। इसके बाद अगला है ये देखिए कथकली, कथकली आपका केरल से जुड़ा हुआ है। कहां से जुड़ा हुआ है कथकली? कथकली और मोहिनीअट्टम दो आपके केरल से जुड़े हुए हैं। तो इसमें जो है आपका अभिनय भी होता है। अभिनय मतलब कि इसमें अपने भावों को भी दिखाना, नृत्य और संगीत तीनों का समन्वय होता है। और इसमें चेहरे की भावनाओं के द्वारा ही अभिनेता अपनी प्रस्तुति देता है। चेहरे की भाव भंगिमा इसमें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होती है। अब इसमें जो होता है रामायण, महाभारत और हिंदू पौराणिक कथाओं को इसको लिया जाता है। इसका एक विशेष प्रकार का ड्रेसिंग सेंस है, आप देख रहे हैं विशेष प्रकार की इसकी एक ड्रेस होती है। तो इसमें पौराणिक कथाओं के देवता और राक्षस दोनों को दर्शाने के लिए मुखौटे लगाए जाते हैं, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसमें विशेष प्रकार के मुखौटे आप देख पा रहे होंगे, तो देवता और राक्षस दोनों को दिखाने के लिए इसमें बहुत सारे, ठीक है, तो यह ध्यान रखिएगा। और इसमें जो है पुरुष नर्तक ज्यादा होते हैं। तो अगला है आपका कथकली, ठीक है, कथकली के बारे में अब आपको बता देता हूं। केरल का शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है, केरल में ये लोक नाट्य कुड़ियापट्टम या कृष्णापट्टम का प्रेरणा स्रोत है। मुख्य रूप से पुरुषों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है आपका ये, ठीक है। और इसकी जो है इसमें ऐसा नहीं है कि केवल पुरुष ही हैं, रागनी देवी भी जो है इसको कर चुकी है। नृत्यांगना रागनी देवी है, वो भी जो है आपका कुछ कथकली से जुड़ी हुई है। तो इसमें नृत्य और नाटक दोनों का इसमें एक प्रॉपर एक कहानी चलती है नृत्य के साथ साथ। और रामायण, महाभारत और पुराणों से लिए हुए जो चरित्र हैं उनका अभिनय किया जाता है। चेहरे के हाव भाव, नृत्य भवों का संचालन, गाल, नाक और थोड़ी की अभिव्यक्ति पर विशेष बल दिया जाता है, विशेष जोर होता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना इसमें। तो नर्तक अपने चेहरे पर हरा, पीला, काला रंग लगाया जाता है, जिसमें से हरा रंग सद्गुण का प्रतीक है, मर्यादा का प्रतीक है, लाल रंग पाप का प्रतीक है और काला रंग तामसिक का प्रतीक है, ठीक है, और पीला रंग सात्विक प्रतीक है। तो जो चेहरे में बहुत सारे रंग देखने को मिलते हैं, आप देखिए चेहरे में यहाँ पे हरा रंग जो है आपका हरा है, लाल है, पीला है, काला भी है आंखों के पास। तो चेहरे में कई सारे रंग आपके जो है यहाँ पर, और ये सारी चीजें जो है यहाँ पे एक चेहरे की जो गति होती है वो बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो नृत्य में नर्तक के चेहरे पर हरा, पीला, लाल, काला रंग लगा जैसे, जिसमें हरा रंग सद्गुण का, मर्यादा का, लाल रंग पाप का आपका होता है, ठीक है, काला रंग तामसिक का और पीला रंग सात्विक व राजसिक स्वभाव का परिचायक होता है। यह नृत्य अच्छाई व बुराई के चलने के संघर्ष को व्यक्त करता है, ठीक है। इसमें जो प्रमुख कलाकार है, एक तो रीता गांगुली है, सदानम कृष्णकुट्टी है, ये सारे प्रमुख हैं इसमें, ठीक है। और ये मलयालम और संस्कृत भाषा से जुड़ा हुआ है आपका ये पूरा का पूरा, ठीक है। तो एक तो आपका ये हो गया कथकली। कथकली कहां से जुड़ा हुआ है? केरल से। ये रट लेना है आपको। कथकली आपका जुड़ा हुआ है केरल से। कहां से जुड़ा हुआ है? केरल से। कथकली केरल, ठीक है। चलो, तो कथकली हो गया आपका। कथकली के बाद अब आपका आता है मोहिनी अट्टम। अगला है आपका मोहिनी अट्टम, ये भी आपका केरल से है, ये आप देख पा रहे हैं।
मोहिनी अट्टम, ठीक है। तो मोहिनी अट्टम आपका महिलाओं के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, केवल महिलाएं ही इसे प्रस्तुत करती हैं। और इसमें भरतनाट्यम और कथकली, इन दोनों के कई सारे तत्व इसमें क्या है, सम्मिलित होते हैं। देखिए, आपको पता होगा एक पौराणिक कथा है कि जब भगवान शिव के द्वारा भस्मासुर को जो है क्या किया गया था, वरदान दिया गया था कि वो जिसके भी सर में हाथ रखेगा वो भस्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपको पता होगा कि भस्मासुर के द्वारा फिर भगवान शिव को ही इसमें लक्ष्य बनाया गया था। तो भगवान विष्णु ने आकर के भस्मासुर से भगवान शिव की रक्षा की थी और उसमें भगवान शिव ने, भगवान विष्णु ने मोहिनी का रूप धारण किया था। और जब भगवान विष्णु नृत्य कर रहे थे तो नृत्य के दौरान ही उन्होंने अपने मतलब जो नृत्य विधा, यही मोहिनी अट्टम यहीं से निकलती है आपकी, ठीक है। तो जो भगवान विष्णु के द्वारा किया गया उस समय नृत्य था जिसमें भस्मासुर का बाद में वध किया जाता है, तो मोहिनी अट्टम आपका उसी से जुड़ा हुआ है, एक पूरा का पूरा तो उसी से जुड़ा हुआ है। अब एक बार थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं, मोहिनी अट्टम का शाब्दिक अर्थ है सुंदर नृत्य, है ना, और केरल से संबंधित है। इसमें कथाकली का उत्साह के साथ साथ भरतनाट्यम के भी तत्व जुड़े हुए हैं, ललित और कोमलता दोनों जुड़े हुए हैं। और मोहिनी अट्टम नृत्य प्रस्तुत के समय पैरों की थाप के स्थान पर कदमों को ही सौम्य तरीके से रखा जाता है, ठीक है। ये भगवान विष्णु के जो मोहिनी स्वरूप है उनकी कहानी है, उस नृत्य की कहानी है। इसमें नृत्य, संगीत और गीत तीनों एक साथ होते हैं। इसमें लास्य यानी सौंदर्य और लालित्य प्रधान नृत्य होता है, ठीक है। और इसमें जो है श्वेत मतलब सफेद कपड़े मुख्य रंग होता है। सुनहरे रंग का बेल बूट की डिजाइनों के कारण से मोहिनी अट्टम की वेशभूषा विशेष महत्व रखती है। देखो केरल में आमतौर पे जो केरल में स्थानीय स्तर पर जो वहां पे पहनावा होता है वो ज्यादातर आपका सफेद के साथ साथ गोल्डन कलर है ना, वो ज्यादा चलता है। तो वही आपकी एक साड़ी है जिसमें सफेद रंग में सुनहला रंग होता है यानी गोल्डन कलर होता है। तो नृत्यांगना अपने टखनों पर घंटियों के चमड़े की पट्टी पहनती है इसमें, ठीक है। कलाकार इसमें कौन से हैं? सुनंदा नायर, माधुरी अम्मा, जयप्रभा मेनन, ये प्रमुख कलाकार हैं आपके। सुनंदा नायर, माधुरी अम्मा और जयप्रभा मेनन कुछ प्रमुख ये कलाकार हैं। इनके द्वारा जो है इसको फिर से पुनर्जीवित किया गया। तो कई सारे कलाकारों के नाम भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, ये आपको दिमाग में बैठा के रखना है, मोहिनी अट्टम, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपका अगला है कथक। कथक हमारे उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है, ठीक है, ब्रज भूमि से जुड़ा हुआ है। ये आप देख रहे होंगे, ये प्रमुख व्यक्तित्व जो कथक से जुड़ा हुआ है, बहुत सारे घराने जुड़े हुए हैं कथक से आपके। और कथक को लेकर के एक तरीके से इसमें रास लीला को दिखाया जाता है, ठीक है, किससे दिखाया जाता है? रास लीला को लेकर के। तो इसके बारे में एक बार क्रम से हम समझने का प्रयास करते हैं। यहां पे देखिए, ये है आपका कथक।
ब्रजभूमि से जुड़ा हुआ है, रासलीला की चीजों को कीजिएगा। उत्तर प्रदेश के से जुड़ा हुआ है आपका, ठीक है। कथक अर्थात कथावाचन, कथा से जुड़ा हुआ, जब इसमें रासलीला भगवान कृष्ण के जो है उससे जुड़ी हुई हैं चीजें। तो इसमें जो है कथक की सबसे बड़ी विशेषता है कई घरानों का विकास हुआ है इसमें, जैसे लखनऊ घराना, जयपुर घराना, रायगढ़ घराना, बनारस घराना, तो कई घरानों से जुड़ा हुआ है कथक आपका, ठीक है। यह नृत्य हिंदू मुस्लिम संस्कृति के समन्वय का भी प्रतीक है। और कथक का आशय है थिरकते हुए, थिरकते हुए कहना, मतलब कोई भी चीज को थिरकते हुए कहना, तालबद्ध तरीके से पांव जो है लगातार आपके चलते रहते हैं, ठीक है। तो कथक की जुगलबंदी सामान्य तौर पर ध्रुपद संगीत के साथ होती है। तो ध्रुपद और कथक दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। मुगल काल में तराना, ठुमरी और गजल भी इससे सम्मिलित किए गए थे। कथक का जन्म मंदिरों से हुआ है, कथक का जन्म भी मंदिरों से हुआ है और ये ईरानी और मुस्लिम प्रभाव से दरबारी मनोरंजन के तक पहुंच गया था। तो जो मुस्लिम शासक थे वो भी जो है अपने दरबार में कथक नृत्य को लेकर के जहां ज्यादा जुड़ते थे। इससे एक पर्सन है बिरजू महाराज, आपको पता होगा बड़ा नाम है बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, सितारा देवी, दमयंती जोशी, ये सब आपके इससे जुड़े हुए हैं कथक से। तो ये आप देख रहे हैं बिरजू महाराज ही हैं, ठीक है। और इनके द्वारा जो है कथक को बहुत लोकप्रिय बनाया गया, तो बड़ा योगदान है इनका। और आपको पता होगा कि जब अवध के नवाब वाजिद अली शाह थे तो वाजिद अली शाह के दरबार में भी एक पर्सन थे ठाकुर प्रसाद, वो भी आपके इससे बहुत बड़े जो है कथक के बहुत बड़े नर्तक थे, ठीक है। और इन्होंने नवाब को भी नृत्य सिखाया था वाजिद अली शाह को। तो इसके बाद ठाकुर प्रसाद के ही जो है पुत्र थे, एक बिंदादीन थे, दूसरे कालका प्रसाद थे और तीसरे भैरव प्रसाद थे। इन तीनों पुत्रों के द्वारा बाद में उसको बहुत ही बेहतर बनाया गया। लखनऊ घराना से जुड़े हुए थे आपके तीनों के तीनों, ठीक है। तो इसमें जो है ध्रुपद और ठुमरी ये दो गायन इसमें जुड़े होते हैं। तो कथक आपका हिंदू और मुस्लिम संस्कृति दोनों में बहुत ज्यादा पसंद किया गया, ठीक है। कथक के बाद अगला आपका है, यह है आपका ओडिसी। ये आप देख रहे हैं ओडिसी है, उड़ीसा से जुड़ा हुआ है आपका, ठीक है। ओडिसी नृत्य आपका उड़ीसा से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इसके बारे में उड़ीसा से जुड़ा हुआ नृत्य है ये, किससे जुड़ा हुआ? उड़ीसा से नृत्य, ठीक है। और ये भी जो है एक तरीके से इसका जुड़ाव भी मंदिरों में, मंदिरों से एक तरीके से जुड़ाव है। और एक शासक थे आपके खारवेल, खारवेल के द्वारा इसको संरक्षण दिया गया था। तो ओडिसी में जो है आपका प्रेम भाव, देवताओं व मानव से जुड़ाव, सांसारिक व लोकोत्तर नृत्य के तौर पे इसको देख सकते हैं।
और इसमें त्रिभंग जो है, त्रिभंग बहुत इंपॉर्टेंट है। शरीर को जो है, शरीर को संतुलन बनाने के लिए त्रिभंग मुद्रा को दिखाया गया। इसमें शरीर जो है गले, धड़ और घुटने पर मुड़ा होता है। तो यहाँ पर त्रिभंग मुद्रा जो है इसकी एक बड़ी फ़ेमस मुद्रा है जिसमें से आपका शरीर को जो है मोड़ा जाता है। तो यह भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। त्रिभंग मुद्रा आपकी इसी के साथ जुड़ी हुई है, ओडिसी के साथ, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। और इससे जुड़े हुए जो पर्सन थे वो हैं आपके सोनल मानसिंह, बड़ा नाम है, इस समय सांसद हैं राज्यसभा से सोनल मानसिंह, गुरु पंकज चरणदास, सेरान लोवेन और ये है मिरला बारबी। तो इसमें से कुछ विदेशी भी हैं, ये यूएसए से हैं सेरान लोवेन, और मिरला बारबी आपकी अर्जेंटीना से हैं, ठीक है। तो ओडिसी जो है आपका शिव मंदिरों में किया जाने वाला नृत्य था पहले शुरुआत में, और बाद में धीरे धीरे वैष्णव धर्म का इसमें ज्यादा प्रभाव पड़ा ओडिसी में। और ये एक तरीके से बहुत पुराना है, मैंने आपको बताया कि शासक खारवेल के टाइम पीरियड पे भी इसको संरक्षण दिया गया है। ये त्रिभंग मुद्रा इसमें बहुत ज्यादा है। त्रिभंग में पांव को मोड़ा जाता है, पांव को मोड़े होने के साथ साथ शरीर और जो, जो आपका गर्दन है उसको, ग्रीवा है उसको अलग तीन भागों में इसको मोड़ा जाता है। तो इसमें त्रिभंग मुद्रा आपकी जो है ओडिसी से जुड़ी हुई है, इसको भी ध्यान रखिएगा विशेष रूप से, ठीक है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे त्रिभंग मुद्रा, तो ये मुद्रा आपकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है। तो एक आपका ये हो गया ओडिसी, उड़ीसा से जुड़ा हुआ है। इसके बाद ये आपका जो है ये है आपका मणिपुरी, मणिपुरी नृत्य है। यहाँ पे भी आप देख रहे हैं एक विशेष प्रकार का परिधान जो है पहना गया है मणिपुरी में। तो मणिपुर भी आपका नृत्य जो है 18वीं शताब्दी में वैष्णव संप्रदाय के साथ ही विकसित हुआ है आपका मणिपुरी, ठीक है। और मणिपुर का विशेष नृत्य है और इस नृत्य की पूर्वोत्तर भारत में स्थित आपका दो हैं, एक तो मणिपुर है और असम में शास्त्रीय है। शिव और पार्वती के नृत्यों को अन्य देवी देवताओं के जिन्होंने सृष्टि की रचना की है उनके दंत कथाओं के संदर्भ में नृत्य किया जाता है। इसमें तांडव और लास्य दोनों का सम्मिश्रण है, लेकिन लास्य पर अधिक बल दिया गया है। और जो है यहाँ पर एक रास नृत्य से जुड़ा हुआ है ये, और इसमें जो है आपका कृष्ण और गोपियाँ, ये सारा एक जो है पूरा का पूरा राधा कृष्ण और गोपियाँ एक पूरा का पूरा इसमें एक तरीके से नाट्य चलता है, नाट्य और नृत्य दोनों चलता है एक दूसरे के साथ। अब इसके जो प्रमुख पर्सन हैं जो इससे <coughs> जुड़े हुए, आपको पता होगा रविन्द्रनाथ टैगोर का बहुत ज्यादा महत्व था। एक क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से किस नृत्य को बढ़ाने में रविन्द्रनाथ टैगोर की बहती भूमिका थी, तो मणिपुरी नृत्य ही है।
मणिपुरी नृत्य को जो है जो है व्यापक बनाने के लिए रविन्द्रनाथ टैगोर, क्योंकि इनके द्वारा क्या किया गया था, शांति निकेतन जो बनाया गया था, शांति निकेतन में इसका प्रशिक्षण देना उन्होंने प्रारंभ करवाया था मणिपुरी का। तो ये दिमाग में बैठा के रखिएगा, ठीक है। तो मणिपुरी आपका यहां से जुड़ा हुआ है। और अब अंतिम है आपका शास्त्रीय। शास्त्रीय नृत्य आपका जुड़ा हुआ है, ये आप देख रहे हैं, ये है आपका शास्त्रीय, ये जुड़ा हुआ है असम से, ठीक है। तो शास्त्रीय नृत्य में भी नृत्य और अभिनय दोनों का समन्वय होता है और इसको जो है ये भी वैष्णव संत और सुधारक शंकर देव थे आपके, कहां पर थे, असम वाले क्षेत्र में, उनके द्वारा ही शास्त्रीय नृत्य को वैष्णव धर्म के प्रचार के लिए चुना गया था और बाद में ये आपकी नृत्य की एक विशेष शैली के तौर पर डेवलप हो गया था। देखो इसमें डरना नहीं है, आपको लग रहा होगा बहुत सारे पक्ष मुझे याद नहीं हो रहे, कोई नहीं, एक बार रिवाइज कर लेना, क्या दिक्कत है। तो इसको डेवलप करने का श्रेय जाता है वैष्णव संत शंकर देव को। किसको जाता है, शंकर देव को, ठीक है। और इसमें पौराणिक कथाओं का बहुत सारा योगदान होता है और इसमें पुरुष नृत्यकों के द्वारा धोती पहनी जाती है, पगड़ी पहनी जाती है और नृत्यंगनाएं जो हैं पारंपरिक असमिया आभूषण और कपड़े पहनती हैं, ठीक है। तो ये आपका, ये आप देख पा रहे होंगे, ये आपका पुरुष और महिला दोनों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य शास्त्रीय नृत्य है। तो ये आठ नृत्य हैं, आपको पता होने चाहिए कि कहां पे कौन सा नृत्य जो है आपका होता है, ठीक है। आठ के आठों नृत्य मैंने आपको यहां पर कुछ चीजें बताई हैं, ठीक है। लगभग लगभग यहां पे जितने पक्ष मैंने बताए हैं, आपके प्री के जो भी क्वेश्चन आएंगे संभवतः आप कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो भरतनाट्यम तमिलनाडु में है आपका, कथक उत्तर प्रदेश, कथकली केरल, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश, मणिपुरी मणिपुर, उड़ीसा ओडिसी उड़ीसा, शास्त्रीय असम, मोहिनीअट्टम केरल, ठीक है। ये आपको रट जाना है, इससे आपके क्वेश्चन पूछेंगे तो आप गलती नहीं करेंगे। ये आपका जो है नृत्य कला से जुड़ी हुई एक बात है। अब देखो तांडव, लास्य और बाकी जो लोक नृत्य है इसको लेकर के अलग से एक सेशन लेंगे, उसमें मैं आपको डिस्कस कर दूंगा, ठीक है, कि जो है भरत, जो आपका भरत मुनि का नाट्य शास्त्र है उसमें दो नृत्यों के बारे में चर्चा हुई है, एक तो तांडव है और दूसरा आपका लास्य। तो दोनों के बारे में चर्चा हम बाद में अगले सेशन में करेंगे, ठीक है। चलिए, तो एक टॉपिक आपका ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में क्वेश्चन यहां से बन जाते हैं, आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए आपको अब कंफ्यूज नहीं होना, ये टॉपिक आपका अपना हो गया, ठीक है। चलिए।